To RCC classes powered by Rajasthan coaching classes. मैं हूँ दिनेश कुमार सैनी, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ राजस्थान कोचिंग क्लासेज के आरसीसी यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम बात करने वाले हैं अपनी पढ़ाई के बारे में, अपने time managment के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत से स्टूडेंट्सों का कहना होता है कि सर मुझसे पढ़ाई नहीं होती, मेरा पढ़ाई में मन नहीं लगता। तो उन स्टूडेंट्स को मैं बोल देता हूँ कि आप पढ़ाई छोड़ दीजिए। ये कहना मेरा है, सुन मेरे से सुना आपने, लेकिन ये आवाज़ कहाँ से आई है? आपके मन की आवाज़ से, आपके अंतरात्मा से आवाज़ आई है, ये मैं नहीं कह रहा। क्यों? क्योंकि बोला आपने, आपने बोला कि सर मेरा पढ़ाई में मन नहीं लगता, मुझसे पढ़ाई नहीं हो पाती। अगर जिस चीज़ में आपका मन नहीं लगता है तो फिर आपको उस काम को करना ही क्यों? जिस गांव नहीं जाना उस गांव का रास्ता पूछना ही क्यों? लेकिन कुछ एक बच्चे ऐसे बोलते हैं कि सर हमें पढ़ाई करनी है लेकिन हमें टाइम नहीं मिल पाता, हम time managment नहीं कर पाते। तो उसी के बारे में आज बात करने वाले हैं। तो जिन स्टूडेंटों का कहना होता है कि सर हमें टाइम नहीं मिल पाता, हम टाइम को मैनेज नहीं कर पाते, तो उन स्टूडेंट को मैं बता दूं कि अगर हमें पता है सारी दुनिया में जितने भी लोग रहते हैं, जितने भी इंसान हैं, सबके पास जो चौबीस घंटे होते हैं। अगर मैं आपको दस घंटे एक्स्ट्रा दे देता हूं तो आप चौंतीस घंटे मिल जाएंगे आपको। तो अगर आप चौबीस घंटे में कुछ नहीं कर पाते तो आप चौबीस घंटे में भी कुछ नहीं कर पाएंगे। आप एक दिन के पचास घंटे में भी कुछ नहीं कर पाएंगे, आप एक दिन के सौ घंटे में भी कुछ नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि अगर आपके पास चौबीस घंटे को आप मैनेज नहीं कर पाते तो आप सौ घंटों को कैसे मैनेज कर लोगे? जो स्टूडेंट का कहना होता है कि सर हमें पढ़ाई करनी होती है तो हमको मैनेजमेंट बताइए कि हमें मैनेजमेंट कैसे करना होता है। और कुछ एक स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो पढ़ाई के लिए, अपनी पढ़ाई को बरकरार रखने के लिए टाइम टेबल बनाते हैं, जो हमेशा गलत निकल, गलत साबित होता है। वो गलत साबित ऐसे होता है कि जो बच्चा स्टार्ट करता है कि उसने ठान लिया होता है कि सर मुझे आज से पढ़ाई करनी है और मैं आज से मेरा टाइम टेबल बना लेता हूँ, तो वो जोश जोश में आके अपना टाइम टेबल बना लेता है, अपना शेड्यूल बना लेता है। चार घंटे का टाइम टेबल बनाता है, फिर सोचता है नहीं मैंने तो सोचा है कुछ बड़ा करने का और मैंने तो आज से सोच लिया कि मुझे पढ़ाई करनी है तो फिर मैं चार घंटे क्यों बनाऊँ। फिर वो क्या करता है कि अपने टाइम टेबल को बढ़ा के आठ घंटे का, बारह घंटे का बना लेता है। फिर वो करता है, अच्छी बात है पढ़ना, अच्छी बहुत अच्छी बात है, वो पढ़ाई भी शुरू कर देता है आठ घंटे की, बारह घंटे की, लेकिन वो ज़्यादा दिन नहीं कर पाता। महरम दो से चार पाँच दिन पर पढ़ता है, फिर छः से सात, सातवें दिन वो भूल जाता है, वो अपने टाइम को मैनेज नहीं कर पाता। तो टाइम को मैनेजमेंट मैनेज करने के लिए आपको करना क्या होता है, आपको हर एक सेकंड, आपको हर एक मिनट की वैल्यू का पता होना चाहिए कि हर एक अपनी एक मिनट एक वैल्यू क्या, अपनी वैल्यू क्या रखती है, हर मिनट अपनी क्या वैल्यू रखती है। अगर आपको एक सेकंड की वैल्यू का नहीं पता तो जाके उस स्टूडेंट से पूछिए जो एग्जाम हॉल में एंटर होने से पहले उसके एग्जाम हॉल के गेट बंद हो जाते हैं। उस एक मिनट की लेट की वजह से उसके बारह महीनों की जो तैयारी की होती है वो सारी बर्बाद हो जाती है। अगर आपको एक दिन की वैल्यू का पूछना होता है कि एक दिन अपनी क्या वैल्यू रखता है, तो जाके उस दिहाड़ी मजदूर से पूछिए जो रोज कमाता और खाता है और एक दिन उसे काम नहीं मिलता।
सोचिए कि वो क्या करता होगा फिर। अगर आपको एक महीने की वैल्यू, एक महीने की वैल्यू का पता करना है तो जाके उस माँ से पूछिए, जाके उस माँ से पूछिए जो अपने बच्चे को जन्म एक महीने पहले दे देती है या फिर एक महीने बाद में दे देती है। यानी कि जब तक आप अपनी वैल्यू को, इस टाइम की वैल्यू को नहीं समझोगे तब तक आप कुछ नहीं कर पाओगे। तो अपनी टाइम को मैनेज करो, अपनी टाइम को अकॉर्डिंग पढ़ो, क्योंकि टाइम को बर्बाद करना खुद की बर्बादी नहीं, खुद की आत्महत्या है। ये किसी ने सच कहा है कि जैसे आप टाइम बर्बाद करोगे ये आपकी खुद की आत्महत्या है। तो करना क्या आपको, अपने टाइम को मैनेज करना है, आपको रेगुलर पढ़ना है। कुछ बच्चे होते हैं कि सर मुझे ये एग्जाम क्लियर करने के लिए कितना पढ़ना होगा, तो मैं उनसे बोलूँगा कि नहीं, आपको 16 घंटे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको 20 घंटे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप कम से कम पढ़ो, आप 5 घंटे पढ़ो, एक दिन का 5 घंटे पढ़ो, लेकिन रोज़ पढ़ो। क्योंकि जब तक आपकी पढ़ाई में कंटिन्यूटी नहीं होगी तब तक आप कुछ नहीं कर पाओगे, कोई भी एग्जाम क्रैक नहीं कर पाओगे। कम पढ़ो लेकिन रेगुलरिटी के साथ पढ़ो, क्योंकि जो वक्त है ना वो कभी बुरा नहीं होता, वक्त हमेशा अच्छा ही होता है। हम परेशान होते रहते हैं कल को देखिए, बीते को कल को लेके हम परेशान रहते हैं, आने वाले कल के फ्यूचर की टेंशन में जीते रहते हैं, लेकिन ये नहीं सोचते कि आज क्या है। हर एक दिन अच्छा होता है, आज का दिन आपका है। बीते हुए कल को भूल जाओ, आने वाले कल को भूल जाओ, आने वाले कल की फिक्र करना भूल जाओ। आज आपका है, आज इसे आप जियो, आज सोचो कि आज के दिन मुझे क्या करना है, और ऐसे ही आपका टाइम यूटिलाइज हो पाएगा। जब तक आप समय की बर्बादी को नहीं रोकेंगे तो आप इतना लेट हो जाओगे कि समय आपको बर्बाद कर देगा। तो टाइम की अहमियत को समझिए और अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए। बात करते हैं अपनी आरसीसी चैनल की, तो इस लॉकडाउन के अंदर जितनी सब्जेक्ट हैं, जितनी आपकी स्टेट लेवल की एग्जाम है, नेशनल लेवल की एग्जाम है, जो केंद्रीय गवर्नमेंट एग्जाम है, उनके जितनी भी सब्जेक्ट होने वाली हैं, जितने उनके एग्जाम में पैटर्न हैं, वो हम सारे डिस्कस कर रहे हैं। जैसे कि अभी स्टेट के एग्जाम की बात करें, स्टेट में एग्जाम होने वाली है अपनी राजस्थान पुलिस की, पटवार की, ग्राम सेवक की और एक हाई कोर्ट की एग्जाम होने वाली है। उनके लिए क्या है कि हमने अभी राजस्थान जीके स्टार्ट कर रखा है, साथ में ही इंग्लिश की क्लास भी स्टार्ट है। बाकी एग्जाम जो एसएससी बैंक की एग्जाम है उनके लिए अभी रीजनिंग की स्टार्ट कर रखी है, हिंदी की क्लासेज भी स्टार्ट है, और साथ में अभी कुछ बच्चों की डिमांड आ रही है कि सर कंप्यूटर की क्लास स्टार्ट कर दीजिए। कंप्यूटर की क्लास 1 से 2 दिन में आपको क्लासेज प्रोवाइड होने वाली है। तो अपने इस आरसीसी के परिवार को इतना बड़ा कीजिए, इतना बढ़ाइए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे कनेक्ट हों और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इससे लाभ हो। अब एक्चुअली होता क्या है कि कुछ एक बच्चे हैं जो वीडियो को देख लेते हैं, ना वो शेयर करते हैं, ना कमेंट करते हैं, ना वो लाइक करते हैं। तो उनको मैं बता दूं कि आपके कोई पैसे खर्च नहीं होते इस चीज़ में। हमें इनफैक्ट हमें इनसे मोटिवेट हो जाते हैं कि हाँ, आज उस बच्चे ने अपनी क्यूरी रखी है, आज उस बच्चे ने ये हमसे ये पूछा है, आज उस बच्चे ने हमें लाइक किया है। तो हम खुद मोटिवेट होते हैं और उससे बेहतर आपको ये कोशिश रहती है हमें कि कल से बेहतर हम आज कुछ दें।
हमेशा हमारे पास प्रॉब्लम रहती है, कभी लाइटिंग की प्रॉब्लम, कभी बोर्ड की प्रॉब्लम, कभी कुछ कभी कुछ, लेकिन हम धीरे धीरे उनको रिड्यूस करके आपको बेहतरीन क्वालिटी देने के प्रयत्न करते रहते हैं। तो आपका भी इतना फर्ज बनता है कि आप भी इस फैमिली को सपोर्ट करें, इस आरसीसी फैमिली को इतना बढ़ाएं कि एक, एक दिन इनका, आपकी वजह से इनका नाम हो। तो करना क्या आपको, बाकी जितनी क्लासेज हैं हमने अभी राजस्थान पुलिस के लिए, पटवार के लिए क्लासेज ऑन कर रखी है। आप जो अपकमिंग होने वाली हैं तो उनके सारे सब्जेक्ट हम कंटिन्यू करने वाले हैं, सारे सब्जेक्ट उनको हम पढ़ाने वाले हैं। जितनी चार से पांच सब्जेक्ट अभी आपके स्टार्ट हैं और दो तीन सब्जेक्ट जैसे कि अभी कंप्यूटर हुआ, साइंस हो गई और एक मैथ, उनके तीन की क्लास भी हम बहुत जल्दी आपके सामने लेके आने वाले हैं। तो जाते जाते मैं एक बार आपसे फिर से दरख्वास्त करूंगा कि बीते हुए कल के टेंशन भूल जाइए, आने वाले फ्यूचर के फ्यूचर को भी भूल जाइए कि हमें फ्यूचर में क्या करना है। आज आपका है, इसे जिए और एक नई शुरुआत कीजिए। धन्यवाद।